नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरी चैनल डॉक्टर Anima Upadhyay में। आज एक प्रश्न लेकर उपस्थित हुई हूँ, तू मौन है क्यों? ये सिर्फ मेरा ही प्रश्न नहीं है, ये भारत की जनता का प्रश्न है, तू मौन है क्यों? पिछले कुछ महीनों में या कहिए वर्षों में जो परिस्थितियाँ बदली हैं, उससे इस देश की जनता बहुत परेशान हुई है और इसीलिए सब पूछना चाहते हैं, तू मौन है क्यों? कवि हृदय तो संवेदनशील होता है और इसीलिए निर्भीक भी होता है। तो ये प्रश्न आप मेरे ही माध्यम से पूछ लीजिए। तो आइए पूछते हैं प्रश्न, तू मौन है क्यों? लेकिन इसके पहले कि मैं इस कविता का वाचन करूं, आपसे रिक्वेस्ट करती हूं कि प्लीज़ मेरी इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को अपने मित्रों तक और दूर दराज तक लोगों तक पहुंचाएं। तू मौन है क्यों जब घर की बेटी लुटती है? तू मौन है क्यों जब घर की बेटी लुटती है? तू चुप रहता है, उधर किसानों की अर्थी उठती है। तू चुप रहता है और उधर किसानों की अर्थी उठती है। तूने महँगाई को भी, तूने महँगाई को भी आसमान दिखलाया। महँगाई कितनी बढ़ गई है पिछले कुछ वर्षों में। तूने महँगाई को भी आसमान दिखलाया, कमर तोड़ी गरीबों की, अमीरों को और अमीर बनाया। कमर तोड़ी गरीबों की, अमीरों को और भी अमीर बनाया। न रोजगार न शिक्षा दी, बस हिंसा को भड़काया। न रोजगार न शिक्षा दी, बस हिंसा को भड़काया। और ईश्वर को कब छोड़ा तूने, राजनीति में लाया। ईश्वर को कब छोड़ा तूने, राजनीति में लाया। और अब तो चेत स्वार्थ से ऊपर, अब तो चेत स्वार्थ से ऊपर, बीती बातें मत कर। जब भी हम कोई प्रश्न पूछते हैं, पिछहत्तर सालों का हवाला देने लगते हैं लोग कि पिछहत्तर सालों में क्या हुआ, पिछहत्तर सालों में क्या हुआ, उसका ब्यौरा दो। तो अब तो चेत स्वार्थ से ऊपर, बीती बातें मत कर, अपनी गलती मान ले अब तू, पुरखों पर उंगली मत कर।
अपनी गलती मान ले अब तू, पुरखों पर उंगली मत कर। ये भारतीय संस्कृति नहीं है कि हम अपने माता पिता से सवाल पूछें कि तुमने क्या किया था जो अब हम कुछ कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, इस, इस प्रश्न को तुम करने वाले कौन होते हो? ये इस देश की रीत नहीं है, ये संस्कृति नहीं है भारतीय। आज जबकि हम पितृमोक्ष अमावस्या, जिसे महालया अमावस्या दक्षिण में कहते हैं, मना रहे हैं, ये बहुत ही वाजिब सी बात है जो मैं कह रही हूँ कि अपनी गलती मान ले अब तू, पुरखों पर उंगली मत कर। अरे लाल जवाहर गांधी सबने, लाल बहादुर शास्त्री, लाल जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, इन सबने हिंदुस्तान बनाया। और यही अकेले नहीं थे, इनके साथ बहुत सारे लोग जुड़े हुए थे कि लाल बहादुर, जवाहर, गांधी सबने हिंदुस्तान बनाया। पावन मिट्टी को उनने था नया स्वप्न दिखलाया। पावन मिट्टी को उनने था नया स्वप्न दिखलाया। भारत को आईआईटीज, आईआईएम्स, बार्क, इसरो, ये सब किसने दिया? ये क्या आठ सालों में हो गया सब? ये जो टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ी है, हम make in India, made in India की बात किस दम पर करते हैं? ये क्या सिर्फ आठ सालों के दम पर करते हैं? तो लाल जवाहर गांधी सबने हिंदुस्तान बनाया, पावन मिट्टी को उनने था नया स्वप्न दिखलाया। तू वापस से बांट रहा, तू वापस से बांट रहा, किस जन्म का बदला लेता। तू वापस से बांट रहा, किस जन्म का बदला लेता। मैं और मैं और मैं ही मैं हूँ, तेरी मैं में भी मैं होता। मैं ही मैं और मैं ही मैं हूँ, तेरी मैं में भी मैं होता। नेता चुना है देश ने तुझको, ये सच है कि इस देश ने तुझे नेता चुना है, नेता चुना है देश ने तुझको, उस पर खरा उतर तू। नेता चुना है देश ने तुझको, उस पर खरा उतर तू। बदकारों का साथ न दे तू, बदकारों का साथ न दे तू, साथ देश के चल तू। ये बदकार, ये कौन लोग हैं जो कुचल रहे हैं किसानों को, जो बेटियों की इज्जत लूट रहे हैं, ये कौन है? ये बदकार लोग हैं, ये मसलमैन हैं जो ये अपनी ताकत का की नुमाइश करते हैं। तो बदकारों का साथ न दे तू, साथ देश के चल तू। अरे इस देश में ये सिर्फ मसलमैन से देश नहीं बनता, ये देश बनता है इस गरीब जनता से, किसानों से, मजदूरों से, बेटियों से, माओं से।
विद्यार्थियों से, कर्मचारियों से देश बनता है। तो बदकारों का साथ न दे तू, साथ देश के चल तू। 130 करोड़ लोगों ने तुझ पर यकीन दिखलाया। तो खुद कहता है ना कि 130 करोड़ लोगों ने तुझे जिता कर यहाँ लाया है, तो 130 करोड़ लोगों ने तुझ पर यकीन दिखलाया। उसमें हर धर्म, हर जाति के लोग थे, सबने तुझे, तुझ पे यकीन किया। अगर यकीन टूटा उनका तो कौन है फिर बच पाया? अगर यकीन टूटा उनका तो कौन है फिर बच पाया? इतिहास गवाह है कि जिस किसी को भी विश्वास में लेकर जनता ने सर आंखों पर बिठाया है, अगर उनका विश्वास तोड़ा है उसने तो फिर पटकनी भी खाई है जनता से। 130 करोड़ लोगों ने तुझ पर यकीन दिखलाया, अगर यकीन टूटा उनका तो कौन है फिर बच पाया? गद्दी का तू मोह छोड़ दे, गद्दी का तू मोह छोड़ दे और पटेल सा बन तू। पटेल की बात करते हैं ना, सरदार वल्लभ भाई पटेल की, उनकी मूरत लगवाते हैं तो उन्हें तो किसी गद्दी का मोह नहीं था, पर खून पसीना एक करके उन्होंने आज का स्वरूप जो है भारत का वो दिया। सारी छोटी-छोटी रियासतों को जोड़ा बिना धर्म, जाति और भाषा की परवाह किए हुए। तो गद्दी का तू मोह छोड़ दे और पटेल सा बन तू, देश को जोड़ा था जिनने उन महापुरुष सा बन तू। देश को जोड़ा था जिनने उन महापुरुष सा बन तू। देश के टुकड़े मत होने दे, देश के टुकड़े मत होने दे, धर्म से ऊपर उठ तू। देश के टुकड़े मत होने दे, धर्म से ऊपर उठ तू। देश से बढ़कर नहीं कोई भी, देश से बढ़कर नहीं कोई भी, जाति धर्म और ना तू। देश से बढ़कर नहीं कोई भी, जाति धर्म और ना तू। ये देश किसी एक व्यक्ति की विरासत नहीं है, ये देश इस जनता की विरासत है। तो न धर्म आता है, न जाति आती है और न व्यक्ति होता है देश से ऊपर। देश है तो सब कुछ है। इसी संदेश के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट भी करिएगा। धन्यवाद।